नमस्कार, आप देख रहे हैं अपने उत्तराखंड में हूं आपके साथ संदीप तिवारी। केंद्रीय गृह मंत्री के साथ ड्रग तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर वर्चुअल बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा करने के बाद मीडिया को जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री से वर्चुअल मीटिंग हुई, जिसमें उत्तराखंड को ड्रग्स फ्री बनाने की बात की गई। उन्होंने कहा कि दो हज़ार पच्चीस तक हम उत्तराखंड को हर हाल में नशा मुक्त बनाकर रहेंगे।
नशे को लेकर आज आदरणीय गृह मंत्री अमित शाह जी की अध्यक्षता में बैठक हुई है और उन्होंने जो निर्देश दिए हैं राज्य के लिए, हम उस पर तेज़ी से काम करेंगे और हमारी प्राथमिकता है कि दो हज़ार पच्चीस तक देवभूमि को ड्रग्स फ्री देवभूमि बनाएं। ड्रग्स के जो आदी हो चुके हैं उनको जो है काउंसलिंग के जरिए, अन्य माध्यमों के जरिए उनकी काउंसलिंग करें, उनके नशे की लत को छुड़ाएं और जो इसको बड़े जो गिरोह के रूप में इसकी जो सप्लाई चेन करने वाले लोग हैं उन पर कठोर कार्रवाई करें, उस चैन को तोड़ें और नशे से देवभूमि को मुक्त कराएं।
कि केंद्रीय गृह मंत्री के साथ सी एम पुष्कर सिंह धामी ने वर्चुअली मीटिंग की। उन्होंने बताया कि यह मीटिंग उत्तराखंड को नशा मुक्त बनाने के लिए की गई है। आपको बता दें कि सी एम पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक हम हर हाल में उत्तराखंड को नशा फ्री करके रहेंगे। उन्होंने कहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक जो भी उत्तराखंड नशा है उसको हम जड़ से खत्म कर देंगे। मंत्री के साथ ड्रग तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर वर्चुअली बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा होने के बाद मीडिया को जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री से वर्चुअल मीटिंग हुई, इसमें उत्तराखंड को ड्रग्स फ्री बनाने की बात कही गई है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार पच्चीस तक हम उत्तराखंड को हर हाल में नशामुक्त बनाकर रहेंगे।
तो आपको बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्री के साथ ड्रग तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर वर्चुअल बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा करने के बाद मीडिया को जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि दो हज़ार पच्चीस तक हम हर हाल में उत्तराखंड को नशा मुक्त करके रहेंगे। आपको बता दें कि लगातार उत्तराखंड में बढ़ रही नशा तस्करी को देखते हुए पुष्कर सिंह धामी ने दावा किया है कि दो हज़ार पच्चीस तक हम हर हाल में उत्तराखंड को नशा मुक्त बनाएंगे। लगातार हो रही बारिश से आई बाढ़ के बाद अब सरकार ने पूरी तरह से मोर्चा संभाल लिया है, जिसको लेकर सरकार के नुमाइंदे बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का मुआयना करने निकल पड़े हैं। इसी कड़ी में उधम सिंह नगर के आपको बता दें कि इसी कड़ी में उधम सिंह नगर के प्रभारी मंत्री और ग्राम विकास मंत्री गणेश जोशी बाढ़ की समीक्षा करने के लिए पहुंचे, जहां उन्होंने बाढ़ग्रस्त इलाकों का निरीक्षण किया। इसके बाद उन्होंने बाढ़ को लेकर अधिकारियों की एक बैठक दी, जिसमें उन्होंने अधिकारियों को सख्त दिशा निर्देश दिए हैं।
स्कूल ठहराया। उसके बाद मैं स्कूल का निरीक्षण करने भी गया। मुझे कई बार देखता है कि लोग घर की जैसी व्यवस्था तो मिल नहीं पाती है, लोग संतुष्ट नहीं होते। लेकिन पहली बार मैंने देखा, उन्होंने कहा कि साहब यहाँ पे खाना भी मिल रहा है, चाय भी मिल रही है, नाश्ता भी मिल रहा है, दवाई मिल रही है, डॉक्टर बार बार पूछ रहे हैं। ये इस बात का प्रतीक है कि सरकार जनता के प्रति कितनी जवाबदेह है, कितनी संवेदनशील है। अभी उनचास परिवारों को हमने हेमपुर इस्माइल के हैं डिग्री कॉलेज में शिफ्ट किया है, जिनकी संख्या दो सौ पच्चीस है। इसी प्रकार परवीन नदी से लगे आबादी क्षेत्र के सात परिवार जो खटीमा के हैं, उनको निर्मा इंटर कॉलेज का एक चर्च में शिफ्ट किया गया है। और इस संकट के समय में पूरी सरकार, पूरा तंत्र, माननीय मुख्यमंत्री जी और पूरा प्रशासन और हम सब इनके साथ में हैं। और मैंने अधिकारियों से ये कहा है कि समस्या का परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए। ये नहीं कि आपदा आई, आपदा खत्म हो गई, काम खत्म हो गया, फिर अगली आपदा में बात करेंगे। अगर पिछली आपदा से सबक लेते हुए इसका निस्तारण किया जाता, जैसे कि हेमपुर इस्माइल में साढ़े चार सौ मीटर सड़क बननी है और पिचिंग होनी है, वो कोई ज्यादा बड़ा काम नहीं है, एक करोड़ का काम भी नहीं होगा। इसी प्रकार चक्करपुर में एक छियासी करोड़ का और एक अड़सठ करोड़ छियासी लाख का।
कोटद्वार में मालन नदी पर बने पुल के टूटने के बाद सरकारी मशीनरी पर सवाल खड़े होने लगे हैं। अभी तक करोड़ों की लागत वाले पुल के टूटने के बाद कांग्रेस ही सरकारी मशीनरी और सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही थी, लेकिन अब बीजेपी ने भी इस पर सवाल उठा दिए हैं। गढ़वाल सांसद तीरथ सिंह रावत ने मालन पुल के टूटने के बाद इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि जब पहले से अंदेशा था कि ये पुल टूट सकता है तो क्यों नहीं अधिकारियों ने इसका संज्ञान लिया।
इनके द्वारा जो अवैध खनन हुआ, जिसको ये मानने के लिए तैयार नहीं है। आज अगर इनके नेताओं से पूछा जा रहा है पुल टूटने का कारण, तो आपदा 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 बोल के ये जनता को बरगलाने का कार्य कर रहे हैं। आज समूचा समूची विधानसभा क्षेत्र स्तब्ध है, त्राहिमाम त्राहिमाम है। तो निश्चित रूप से सरकार इसके लिए दोषी है, प्रशासन इसके लिए दोषी है।
देखिए, ये पुल का क्षतिग्रस्त है, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं इसको दुर्भाग्यपूर्ण इसलिए मानता हूँ कि बहुत पहले से इसकी संभावना था कि ये पुल कहीं ना कहीं कमज़ोर स्थिति में है और जो माननीय विधायक हैं, विधानसभा अध्यक्ष भी हैं, उन्होंने भी इस पे तत्परता दिखाई है शुरू से ही, लेकिन उसके बाद भी आ, क्यों नहीं इस पे ध्यान दिया गया, तो इसका मैं संज्ञान लिया हूँ और साथ में बात भी की है।
रुड़की दिल्ली हरिद्वार हाईवे स्थित साउथ सिविल लाइन खानपुर विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इस क्षेत्र में पिछले कई दिनों से लोगों के घरों में पानी भरा हुआ है, जिसके कारण परेशान लोगों ने हाईवे पर बैठकर प्रदर्शन किया। उधर सुबह हरीश रावत मौके पर पहुंचे थे, जिसके बाद उन्होंने कहा कि अगर शाम तक प्रशासन ने पानी की निकासी नहीं कराई तो वे इस पानी के बीच ही बैठ जाएंगे।
इस एरिया में जहां मैं इस समय हम लोग जल तप कर रहे हैं, सुबह मैं आया था और मैंने प्रशासन के सभी स्तरों पर बातचीत की, जिसमें स्थानीय स्तर से जिला स्तर तक, और उनको कुछ सुझाव भी दिए। और मैंने कहा यदि पाँच बजे तक आपने पानी निकासी के कोई ठोस उपाय प्रारंभ नहीं किए तो मैं यहाँ जो है जल तप करूँगा। और अब मैं पाँच बजे जल तप करने के लिए आया हूँ।
ये लापरवाही की एक पराकाष्ठा है। मैंने देखा कि बिजली के तार लटकर लटक रहे हैं, लाइव तार, यदि वो पानी को छू जाए तो घरों के अंदर बैठे बैठे लोगों को मौत आ जाएगी। कुछ नहीं, चूहे रेंग रहे हैं, सांप घरों में घुस रहे हैं लोगों के। गंदगी की हालत यह है कि बदबू आ रही है, सीवर लाइन के सीवर लाइन का आ, सीवर लाइन का वो भी इसी में आ रहा है। आजकल शक्तिशाली पंप हैं, शक्तिशाली पंप हैं। यदि ये पंप भी लगाते कल से तो अभी तक पानी को जो है सौलानी में डाला जा सकता था, ये तो नहर में नहीं डाल पा रहे हैं। और इनको मैंने सुबह बताया, मैंने कहा इधर की तरफ यदि प्रोटेस्ट है पानी को डालने में तो पीछे की तरफ खोद करके निकालिए पानी को और खोद करके नहर में डाल दीजिए। और सबसे सरल सॉल्यूशन है जो दो तीन घंटे में पूरा किया जा सकता था यदि उसमें बीस पच्चीस मजदूर लगाए जाते। लेकिन कुछ आप करना चाहें तब तो कुछ है ना। लोग बहुत परेशान हैं, बच्चे तक आ रहे हैं, लड़कियां आ रही हैं, कह रही हैं अंकल जो है हमारा क्या होगा, क्या होगा हमारे घरों में। ये लोगों में घबराहट पैदा हो रही है। ज्यों ज्यों और पानी की पानी के बरसने की खबर आ रही है तो यहाँ लोगों में और डर पैदा हो रहा है कि भाई व्यवस्था कुछ है नहीं और यहाँ तक पानी है, न जाने आप कहाँ जाएंगे। क्या परिवार सुबह अपना घर छोड़ करके निकले हैं। अब देखिए, मैं कुछ कह नहीं सकता। हम हम तो केवल सरकार का ध्यान आकृष्ट कर सकते हैं और अपनी बात कह सकते हैं, और अपनी बात कहने के लिए और सरकार का ध्यान आकृष्ट करने के लिए मैं यहाँ पर हम यहाँ पर आए हैं और जल तप कर रहे हैं।
और बदतर इसलिए क्योंकि ये नाला जो है सिर्फ राजनीति का मुद्दा बना रहा है। लोग जो यहाँ खड़े होकर हमको गालियां दिलवाते थे, पच्चीस से तीस साल की समस्या का निदान अब हो जाएगी निकासी, कहाँ चले गए? आज उमेश कुमार से पूछ रहे हैं एक साल में, वो जो सांसद यहाँ धरने पे बैठे पूर्व मुख्यमंत्री, उनसे पूछा कि मुख्यमंत्री नहीं थे इस जिले में, इस प्रदेश के? आप इस जनपद ने आपको सांसद बनाया, आप केंद्र में मंत्री रहे, आपने क्या करा? और जो यहाँ एक जो पूर्व विधायक आके पूछते हैं कहाँ गया तुम्हारा विधायक, अरे बीस साल तुम विधायक थे, तुमने क्या करा है? झूठ का आडंबर, सिर्फ लोगों को झूठे आश्वासन देते हो। अरे उतरो ना नीचे पानी में, उतरवा के लग के निकालो पानी, हिम्मत है तो घुसो पानी में, कुर्सी लगा के बैठ गए। राजनीति कभी भुट्टा खाएंगे कभी ड्रम। अरे राजनीति करनी है और मुद्दों पे कर लेना, यहाँ आके राजनीति नहीं करो, करना है तो काम करो, यहाँ आके लोगों के साथ खड़े होके उतरो पानी में, निकलवाओ। प्रशासन से बात करने जा रहे हैं, पाइपलाइन डलेगी, पाइपलाइन डालेंगे, चैम्बर बनेंगे, दो दिन के अंदर जो भी काम होना होगा आज से शुरू होगा, आज रात से अभी से शुरू।
कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने अग्निवीर अग्निवीर योजना को लेकर केंद्र सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने इस योजना के नाम पर युवाओं को छलने का काम किया। बता दें कि उत्तराखंड कांग्रेस जल्द ही प्रदेश में पदयात्रा निकालने जा रही है।
मुझे ऐसा लगता है कि भाजपा ने अग्निवीर के माध्यम से जो युवाओं के साथ खिलवाड़ किया है, जो भद्दा मजाक किया है, तेईस साल की उम्र में आपके घर का कोई लड़का बेरोजगार होकर सड़कों पर आ जाए, ये भद्दा मजाक भारतीय जनता पार्टी ने किया है। इसका जवाब तो लोग देंगे, लेकिन राहुल गांधी जी के आने की आहट मात्र से भाजपा इतनी आतंकित हो गई कि उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ रही अग्निवीर पर, और ऐसे ऐसे लोगों को बिठाना पड़ रहा है जिनका कोई अभी तक पार्टी से लेना देना ही नहीं है। ऐसे लोग बैठकर यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। कौन है वो लोग जो यहाँ पर बैठे, किस हैसियत से बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो स्पष्टीकरण दे रहे हैं? मेरा अपना मानना है कि अग्निवीर जैसी फ्लॉड स्कीम्स को हम सरकार बनाएंगे और ऐसी स्कीम्स विथड्रॉ करेंगे, क्योंकि इस देश के लोगों को रोजगार चाहिए और ऐसा रोजगार चाहिए जो लंबे समय का रोजगार हो, जो उनकी जीवन को एक पटरी पर ला सके। ऐसा रोजगार नहीं कि तेईस साल की उम्र में युवा जो है वो बेरोजगार बन के खड़ा हो जाए।
खबरें और भी हैं, रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। उत्तराखंड में अग्निपथ योजना पर सियासी संग्राम छिड़ गया है। कांग्रेस मुख्यालय देहरादून में पूर्व कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने प्रेस वार्ता की। आपको बता दें कि इसमें उन्होंने अग्निपथ योजना को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। गणेश गोदियाल ने बीजेपी को चैलेंज किया है कि अगर अग्निपथ योजना इतनी ही युवाओं के हित में है तो बीजेपी इसके फायदे गिनाए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस इस योजना के नुकसान गिनाने के लिए पद यात्राएं निकालेगी।
तो पहाड़ों में अमूमन कोई फौजी, ये सपना होता है सबका कि मैं अगर हवलदार रिटायर आया तो मेरा बेटा निश्चित रूप में कैप्टन बने, मेरा बेटा क्यों जो जो जब अग्निवीर योजना लागू हुई तब क्यों नहीं रखा गया ये प्रावधान, तब क्यों नहीं किया गया, आगे रखा जाएगा।
साठ सत्तर साल कांग्रेस का राज इस देश में रहा है और इस कालखंड में देश को आगे बढ़ाने की दिशा में कांग्रेस ने क्या काम किया? उन्होंने हमेशा देश को लूटने और खसोटने का काम किया और देश को अवनति की ओर ले जाने का काम किया। पहली बार आज़ादी के बाद हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी देश को विश्व शक्ति के रूप में स्थापित करने के लिए काम कर रहे हैं। देश ने विश्व में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है, उस दिशा में काम किया जा रहा है। और चाहे हम देश की सुरक्षा की दृष्टि से देखें, चाहे हम सामाजिक रूप से देखें, हर क्षेत्र में नए नए प्रयोग करके आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा देश को आगे बढ़ाने का काम किया जा रहा है। लेकिन कांग्रेस सिर्फ निराश होकर हताशा में जो जो कार्य देश के अंदर, प्रदेश के अंदर अच्छे अच्छे कार्य हो रहे हैं, उनका विरोध करने के लिए, सिर्फ विरोध करने की राजनीति कर रही है। और देश के युवाओं को, चाहे हम युवाओं की बात करें, चाहे सामाजिक क्षेत्र के अन्य वर्ग की बात करें, हर वर्ग को भड़काने का और षड्यंत्र रच करके उनको भड़काने का काम कांग्रेस का रह गया है। और इसी के तहत वो अग्निवीर जैसी महत्वाकांक्षी योजना जो देश की सुरक्षा से जुड़ी हुई है और देश के युवाओं से जुड़ी हुई है, उस योजना का भी वो विरोध कर रही है। और जबकि अग्निवीर योजना, चाहे हम देश की सुरक्षा के लिए के बारे में सोचें या हम देश के युवाओं को रोजगार की दृष्टि से देखें, ये बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना देश के लिए साबित होने वाली है।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मिले निर्देशों के बाद जनपद प्रभारी और ग्राम्य विकास मंत्री गणेश जोशी ने काशीपुर पहुंचकर आपदा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया और जनता की समस्याएं सुनी। उन्होंने बाढ़ से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र हेमपुर इस्माइल पहुंचकर बाढ़ प्रभावित क्षेत्र का गहनता से निरीक्षण किया और स्थानीय जनता से बात करते हुए विस्तार से समस्याएं सुनी।
हेमपुर स्माइल वार्ड जो अभी नगर निगम में आ गया है, कल रात भारी वर्षा से लोगों के घरों में पानी घुसा है और मैं अपने अधिकारियों को, डी एम को, एस एस पी को, पूरे तंत्र को, अपने भाजपा के कार्यकर्ताओं को कि ढाई बजे तक वो मौके पर थे। और जब मैं वहाँ लोगों से मिलने गया, अक्सर देखने में क्या होता है ऐसे समय में पब्लिक सरकार को, तंत्र को या जिसकी रूलिंग पार्टी को गाली देती है। छत्तीस साल के सैंतीस साल के पॉलिटिकल करियर में पहली बार मैंने देखा पब्लिक संतुष्ट है। उन्होंने कहा अधिकारियों ने हमारी मदद की है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता वहाँ पर डटे हुए थे, अभी वहाँ पर स्थिति रहने लायक नहीं है। उनचास परिवार, लगभग दो सौ पच्चीस लोगों को यहाँ पर शिफ्ट किया गया है। सरकार इनकी रहने, खाने, भोजन, दवाई सारी व्यवस्था यहाँ पर कर रही है। डॉक्टर्स यहाँ पर है, हमारे अधिकारी यहाँ पर हैं। इस अवसर पर हमारे यहाँ के वरिष्ठ कार्यकर्ता राजेश जी द्वारा, जिलाध्यक्ष जी द्वारा, यहाँ की मेयर द्वारा, विधायक जी द्वारा एक निवेदन किया गया है कि इसका परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए, क्योंकि हर साल ये घटना घटती है, इस बार ज़रा ज़्यादा भयावह हुई है। तो मैं प्रशासन से बात करके वहाँ की पिचिंग और साढ़े चार सौ मीटर रोड है, हम उसको बनाएंगे ताकि भविष्य में इस घटना की पुनरावृत्ति न हो। और इस संकट की घड़ी में पूरा तंत्र, माननीय मुख्यमंत्री जी चार बार मुझे फ़ोन कर चुके हैं, लगातार मुझसे पूछ रहे हैं वहाँ की क्या स्थिति है। देखिए, आपदा को कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन आपदा के बाद सरकार की, की क्या जिम्मेदारी है। मुख्यमंत्री साढ़े बारह बजे कंट्रोल रूम में बैठे होते हैं, पूरे प्रदेश की मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं। यही कारण है कि आज जनता संतुष्ट है और इन्हें इनकी पूरी जिम्मेदारी हमारी है।
जब तक इनकी वहाँ पर व्यवस्था नहीं होती है ये लोग यहाँ पर रहेंगे, इनकी खाने पीने की व्यवस्था सरकार करेगी। अभी ड्राई राशन भी हम बांट रहे हैं, मैंने ए डी एम से कह दिया है, और साथ ही हमारे कार्यकर्ता भी अपनी तरफ व्यक्तिगत रूप से भी अपनी लोग।
मानसून में जोरदार बारिश के बाद भी इस साल कांवड़ियों के कदम नहीं डिगे, जिसका आलम यह रहा कि पिछले सालों की तुलना में इस साल कांवड़ियों की संख्या ने पिछले साल का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जहां पिछले साल कांवड़ियों की संख्या साढ़े तीन करोड़ के आसपास थी, तो वहीं इस बार कांवड़ियों की तादाद चार करोड़ के पार पहुंच गई है।
इस बार हमारे लिए और अधिक चुनौतीपूर्ण रही है, क्योंकि बीच में जो बरसात आई, भारी बरसात और बाढ़ आई, उसका भी असर रहा है। जो लास्ट के चार दिन डाक कांवड़ के होते थे, उसके हिसाब से हमारे ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह बड़े पीक डेज होने चाहिए थे, किंतु दस और ग्यारह को जो भारी बारिश आई और बाढ़ आई, उससे ग्यारह बारह को इतने वाहन नहीं आए जितने एक्सपेक्टेड थे, परंतु वो सारा लोड तेरह चौदह पे शिफ्ट हो गया। तो अचानक से हमारे तेरह और चौदह जुलाई के जो दो दिन थे बहुत ही भारी पड़े। आ, साथ ही साथ प्रशासन को बाढ़ की भी व्यवस्था करनी पड़ी। आपको पता है रुड़की सलोनी नदी में लक्सर की तरफ बाढ़ का क्षेत्र पूरा, तो वो भी ड्यूटियाँ, उसमें भी हमें अपनी फोर्स को डाइवर्ट करना पड़ा। तो एक प्रकार से एक्स्ट्रा ट्रेन भी बंद हो गई, ट्रेन पटरी लक्सर में जो है फ्लडेड हो गई थी, तो ट्रेन भी नहीं चली है पिछले तीन चार दिन। तो वो सारी चीज़ों का असर तो पड़ता ही है और हमें ओवरऑल जो है ज़्यादा चुनौतीपूर्ण रहा, बट अभी तक लकीली जो है कांवड़ मेला हो रहा है, निकल गया है ऑलमोस्ट। और हमारे
नीलकंठ की कांवड़ यात्रा के दौरान जरूरतमंदों की मदद और उत्कृष्ट कार्य करने वाले पुलिसकर्मियों का डी जी पी अशोक कुमार ने उत्साहवर्धन किया। डी जी पी ने पुलिस अधिकारियों और कर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर उनको शाबाशी दी। इस दौरान S S P Dalip Singh Kunwar, S S P Shweta Chaubey, S S P Navneet Bhullar ने डी जी पी अशोक कुमार को बेहतर मार्गदर्शन करने पर भगवान भोलेनाथ की प्रतिमा देकर सम्मानित किया।
देखिए, इस बार का कांवड़ मेला बहुत ही चुनौतीपूर्ण था और जिस तरह से तेज बारिश लगातार आखिरी के चार पाँच दिन रही और बाढ़ भी आई, उसको देखते हुए चुनौती डबल हो गई थी हमारी। हमारे सभी अधिकारियों ने और सभी जवानों ने, सभी बीच के रैंक ने, सभी ने बहुत मेहनत करके इस कांवड़ मेले को सफलतापूर्वक संपन्न कराया है। मैंने आज हमारे सभी जवानों को बधाइयाँ दी है, साथ ही साथ जिन्होंने अच्छा काम किया है, उत्कृष्ट कार्य किया है, उनको प्रशस्ति पत्र भी बांटे हैं।
सर, लगभग कितने कांवड़ियों ने जलाभिषेक किया अगर हरिद्वार की बात करें तो और नीलकंठ की बात करें?
देखिए, नीलकंठ का जो डाटा है वो लगभग सत्तावन लाख का है और हरिद्वार का जो है वो लगभग चार करोड़ का है।
सर, इस बार बारिश की वजह से जो चुनौतियां आई हैं उसमें एस डी आर एफ और अन्य विभागों ने भी जो है समन्वय स्थापित किया, उनके लिए कैसे रहे?
देखिए, एस डी आर एफ तो हमेशा ही हमारी आपदा में खड़ी रहती है, बहुत ही अच्छी ड्यूटी करती है, इस बार भी की उन्होंने। पर जो बारिश की वजह से जो बाढ़ आई ना, उससे हमारे सारे पार्किंग स्थल जलमग्न हो गए। दरागी कैंप पूरा पूरा पानी से भर गया, इधर पंतद्वीप साइड पूरा पानी से भर गया। तो ऐसे में वाहन सड़कों पे आ गए, वाहन सड़कों पे आएंगे पार्क में, तो रास्ते ट्रैफिक को क्लियर करना बहुत ज़्यादा टफ हो गया।
सर, हरिद्वार के अंदर लगातार जिस प्रकार से अभी भी कांवड़ का आना जारी है, तो ऐसे में फोर्स अभी हटाई जाएगी या रखी रहेगी?
हो सकता है ये जो कल सोमवार आ रहा है कि सावन के हर सोमवार को कुछ कांवड़िए आते हैं, तो यद्यपि शिवरात्रि बीत चुकी है तो हो सकता है उसके लिए आ रहे हैं, उसकी भी हम थोड़ी बहुत तैयारी रखते हैं।
सोमवती अमावस्या कल उसके लिए क्या?
सोमवती अमावस्या को पूरी ड्यूटियाँ लगी हुई हैं हरिद्वार में,
तो ये कह सकते हैं कि कांवड़ मेला समाप्त हो गया है, लेकिन अभी ड्यूटियां लगातार बनी रहेंगी।
सारी ड्यूटी नहीं बनी रहेंगी भविष्य की आवश्यकता के हिसाब से। सोमवती अमावस्या में हंड्रेड परसेंट ड्यूटियाँ बनी हुई हैं, किंतु इसके बाद नीलकंठ में सावन के महीने तक ड्यूटी बनी रहेगी, पर हंड्रेड परसेंट नहीं बनेगी, थोड़ा सा।
बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। बाकी देश प्रदेश की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ANB न्यूज़। नमस्कार।